का अ-फैलो फ्रेंड्स ये वीडियो में हम टाइजेशन के बारे में बाते करेंगे एक फार्स्ट कॉष्टिट अवर्ट इस डाइजेशन डाइजेशन ये ब्रेकडाउं अफूर इंटुझ स्मॉल मॉलेकूल थाकि यह स्मॉल मॉलेकूल हमारे बॉडी में अच्छे तरह से एब्सॉर्ब हो सके जिसे एनर्जी प्रोड्यूस होता है फस्ट चलते हैं पाथवे और डाजेशन है फिर्स्टली माउठ में जो हम फूड खाते हैं तो माउठ में मेकैनिकली फूड का ब्रेकडाउन तीत और टंग से हो जाता है फिर यहां पर सैलिवरी ग्लैंड होता है जो एटाच रहता है माउठ से तो जैसे यहां पर ब्रेकडाउन होता है फूड का सैलिवरी ग्लैंड प्रोड्यूस करता है सलाइवा और सलाइवा में में मेंली अमाइलेज एंजाइम होता है यह अमाइलेज एंजाइम फूड को मिक्स करता है वाटरी सॉल्यूशन में और यहीं पे अमाइलेज एंजाइम के कारण कार्बोहाइट्रेट का डाइजेशन स्टार्ट हो जाता है यह स्टार्ट का डाइजेशन में होता है लिए फूर्ट होग रावेरा है एसोफेगस में डिन उसा पर कर में मलोड नो हे जाहन चार तरह जाता है जाहनज ही जातों चुनकि जो पुछ कर देते है ते पहलो है को स gonna चाहिक बजल रहा हमाज कर चाहिक आहने ही ao be ईंडाीज में आगे पूश कर ते दिमेट स्टोंक महल मैं चाहिक नाग्रों संक नागे बाग ऑ ने कि a it's you mainly come come gta a microorganism जो food के साथ में आ जाते हैं उसको बारने का एंतर में म्यूकस काम एक इसलीक होता है हैं यहां का पी-एच पी-ए-च शुड़ता है टू बहुत एसलीक होता है तो यह बदीन मेडियम स्टॉमक को ही डाइजेस्ट ना करते इसलिए मुकस यहां पर एक प्रोटेक्टिव लेयर बनाता है जिससे यह एच्छी यह स्टॉमक को डामेज नहीं कर पाता है तेन वाटर फूड को फूड को थोड़ा मस्टिकेट करने के लिए होता है देन एंजाइम में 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 इसलिए कि प्रोटीन आते हैं उनका डाजेशन स्टार्ट कर देता है पैपसीन इंजाइम के दुड़ा देन फूड यहां पे जब स्टॉमक फिल हो जाता है फुली फिल्ड हो जाता है फूड से दिन यह पास करता है फूड को इसमाल इंटेस्टाइं में यहां पेस्माल इ कर दिन विसमाल इंटेस्टाइं का दियोडिन इंटेस्टाइं में 3 पार्ट से हैं डियॉडिनी जियूजेणिम और इलियूम यह दियोर्दिनम जुड़ा होता है लीवर से अब लीवर क्या है लीवर एक सबसे बड़ा ग्लैंड है जो प्रोड्यूस करता है बाइल सॉल्यूशन यह प्रोड्यूस करता है बाइल जूस भी कह सकते हैं यह बाइल जूस यह प्रोड्यूस करता है इन बेट्वीन दा मेल्स और यह ट्रांसपोर्ट करते रहता है गॉल बोर्ड में। गॉल ब्लोर्ड एक स्टोरीज सेख है। जो स्टोर करता है कि बाइल जूस को जब फूड आता है डिउडूनम में तब ये बाइल यहां पे ट्रांसफर कर देता है और यहां पर Pencreas है जो आटेच रहता है यहीं डियोडिनम से हैं पैंक्रेसमेली प्रड्यूस करता है Bicarbonate Ion यह Bicarbonate Ion यहां पर जो Acidic Food आते हैं उनके नेट्रिलाइज करता है और यहां का पी-H यहां जो Small Intestine होता है उसका पी-H वो 8 कर देता है एट पीएच कर देता है ताकि यहां कोई डैमेज ना हो आगे स्माल इंटेस्टाइन में पैंक्रियास और भी प्रोड्यूस करता है सम एंजाइम प्रोड़ जो स्टार्ज पूटीन थे अंफैट के डाजेशन में हल्प करता है और जो बाइल जूस होता है वो मेंली फैट के अलिए दिशन में हल्प करता है मेंली फोर साइट दें डर्डेन में यहां पर सेल जो फॉल्ड रहते हैं और यह फोल्च वीली में एक ब्रश्यस होते हैं। जिससे माईक्ड वीली कहते हैं। जयसे यह हो गये तो इसमें वीड ब्रश्यस रहेंगे यह होतार हैं। वीली और जवीली में ड्रश्यस को और म hairs the abnormitis including Cond κα।षण को ज हबते हैं। और यहीं पर food का complete digestion और absorption होता है then food जाता है georgenum में georgenum में भी food का absorption होता है more than deodenum यहां पर more than deodenum willies and micro willies रहते है food transfer करता है ileum में वहां पर उतने willies and micro willies नहीं होते है वो just transfer करता है food को to the large intestine बाते हैं large intestine में यहां पर large intestine और small intestine का connection large intestine three parts में divided होता है first appendix then colon and then rectum appendix यह unusual thing है जो उसका कुछ यूज नहीं होता है extra organ है then colon colon में है यह ascending colon यह transfer colon and descending colon colon में यहां पर main water excess water का absorption होता है और waste material को आगे बढ़ाता है then food factor में temporary store रहता है और दिन लास्तली एनसे food का food sorry waste material का removal हो जाता है thank you friends for watching my video and please like or subscribe channel us झाल